हरिओम, ओम गणेशा। शिव स्वरोदय ज्ञान के आज के इस भाग में मैं पिंगला कथन श्रवण करवाऊंगा, जो माता पार्वती जी को, उमा जी को जो भगवान शिव जी ने श्रवण करवाया था, वही मैं आज आपको श्रवण करवाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले ये कहूंगा कि इसके पीछे के जितने भी भाग है श्रृंखला के, वह अवश्य आप देखेंगे, तभी आपको ये सारी चीज़ें या यह शिव स्वरोदय ज्ञान का जो अर्थ है, उसका प्रयोग कैसे करना है, इसका महत्व क्या है, वह आपको समझ में आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो भगवान कहते हैं कि कठिन क्रूर विद्यानां पठने पाठने तथा स्त्री संगे वैश्य गमने महानौगादि रोगाणे। अर्थात कठिन, क्रूर, कठोर, कठिन, मारण आदि विद्या के लिए पढ़ना या किसी को पढ़ाना, अर्थात ऐसी विद्या सीखना या फिर किसी और को सिखाना, यह फिर वैश्यागमन करना, किसी नए जहाज में प्रयाण करना, उसके लिए यह पिंगला नाड़ी अर्थात जो राइट हैंड की सूर्य की नाड़ी है वह शुभ मानी गई है। भ्रष्ट कार्य, मदिरापान, वीर मंत्र आदि की उपासना करना, विह्वल होना, देश का विध्वंस करना, वैरियों के साथ विष देना अर्थात क्रूर कर्म करना, उसमें यह जो नाड़ी है उसका काफी बड़ा महत्वपूर्ण भाग रहता है सूर्य नाड़ी का। शास्त्रों का अभ्यास करना, मृगया गमन करना, पशुओं का व्यापार करना, ईंटें, लकड़ियां, पत्थर और रत्न आदि को घिस कर उसको काटना, उसमें सूर्य नाड़ी श्रेष्ठ मानी गई है। गमन का अभ्यास करना, यंत्र, कला, पर्वत पर चढ़ना, फिर जो हाथी घोड़े रथ है उसको बनाना, उसके ऊपर सवारी करना, उसमें यह नाड़ी श्रेष्ठ मानी गई है। फिर कसरत करना, मारण उच्चाटन करना, षटकर्मों को सिद्ध करना, यक्षिणी, यक्ष, वेताल, विष, भूत आदि को रोकने के लिए जो भी क्रियाएं की जाती है वह इस नाड़ी में अवश्य करनी चाहिए। गधे, ऊंट, भैंस, हाथी और घोड़े के ऊपर चढ़कर उसकी सवारी करना, नदी को पार करना, औषध करने के लिए, लिखने के लिए अर्थात औषधि से जुड़े हुए कोई ग्रंथ लिखने के लिए सूर्य नाड़ी जो है, जो पिंगला नाड़ी है, उसको उत्तम माना गया है। मोहन विद्या का प्रयोग करना, शत्रुओं का उच्चाटन करना, किसी को वश में करना, और यह जो सारी चीजें हैं वह सूर्य नाड़ी में उत्तम मानी गई है। प्रेतों का आवाहन करना, प्रेतों को बोलना, आत्माओं को बुलाना, शत्रुओं को निग्रह करना, तलवार को हाथ में लेना, शत्रुओं के सामने युद्ध प्रसंग में खड़े रहना, शत्रुओं को एक प्रकार से परास्त कर देना, राजा के दर्शन के लिए भोजन, स्नान, व्यवहार, प्रकाशित कार्य को करने के लिए सूर्य की यह पिंगला नाड़ी है उसको श्रेष्ठ माना गया है। भोजन द्वारा मंदाग्नि करना, स्त्रियों को वश करने के लिए शयन करना, स्त्रियों को वश करना या फिर आकर्षण शक्ति जो है वह बढ़ाना। उसी प्रकार से अगर स्त्री इसका प्रयोग करती है तो पुरुष को आकर्षित करना, यह सारे कार्य वो जब है सूर्य स्वर चल रहा है, अपनी राइट हैंड की जब नाड़ी चल रही है पिंगला, उसमें श्रेष्ठ माना गया है। सगड़े जो भी सारे कार्य है, इन शॉर्ट में इस नाड़ी का क्या काम है, चंद्र नाड़ी शीतल है, ठंडी है, तो उस प्रकार से उसमें मैंने पिछले भाग में आपको श्रवण करवाया था क्या क्या कार्य करने चाहिए, जो महादेव जी ने उमा जी को श्रवण करवाया था, मैया पार्वती को। सूर्य नाड़ी उष्ण है, गर्म है, क्रूर है, तो उसमें ऐसे ही कार्य करने चाहिए। ऐसे कार्य करने से अवश्य ही इन सारे कार्यों में सिद्धियां प्राप्त होती है और कार्य सफल भी होते हैं। तो ये था सूर्य नाड़ी का फल कथन, अर्थात पिंगला नाड़ी का संक्षिप्त फल कथन के इस नाड़ी में हम क्या-क्या कार्य कर सकते हैं। आने वाले भाग में आपको सुषुम्ना फल कथन में श्रवण करवाऊंगा। अगर आपको यह श्रृंखला, यह विषय वीडियो पसंद आ रहा है, आता है, तो अवश्य वीडियो को लाइक करें, सबसे ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटे का चिन्ह दबाइएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहिए कर्मकांड बाय आनंद पाठक मेरे साथ। ओम गणेश हर हर महादेव।